अगर आप हिंदुस्तान हजार साल पहले आते तीन हजार साल पहले आते तो पूरा हिंदुस्तान जंगल था पचास साल पहले आप हिंदुस्तान को देखते काफी जंगल थे और आज आप हिंदुस्तान को देखते हो जंगल कम होता जा रहा है और आज से 20-30-40 साल बाद जंगल आपको दिखेगा ही नहीं गायब हो जाएगा तो यह आप से यह कह रहे हैं कि आपको कोई हक नहीं मिलना चाहिए जब जंगल गायब हो जाएगा तो वन वासी का कोई हक नहीं बचेगा यह है इनका मतलब यह आप से कह रहे हैं कि यह जमीन आपकी नहीं है और आपकी कभी नहीं रही और कभी नहीं होगी आप तो जंगल के हो हम कह रहे हैं कि आप ओरिजिनल मालिक हो यह पूरा देश आपका था और आप से यह देश लिया गया तो अगर आप से यह देश लिया गया तो आपको कुछ देना भी है क्या देना है आपके हक देने हैं शिक्षा देनी हैं स्वास देना है और देश का जो धन है उसका भाग आपको देना है तो पहली बाद यह है फिर आदिवासियों की दलितों की पिछणों की अल्प स्यंक्षक्यों की कैसे मदद होती है कैसे रक्षा होती है हिंदुस्तान में यहाँ पर युवाएं बताओ सबसे बड़ा आपकी रक्षा कौन सी चीज़ करती है यह देखो सविधान सब जानते हैं सविधान किसने बनाया बाबा साहिब हम बेटकर जीने बदाया कॉंग्रेस पार्टी ने उनके साथ मिलकर बनाया उस समय बीजेपी के नेताओं ने क्या कहा सविधान की कोई जरुवत नहीं है सविधान बेकार चीज़ है और यह हर रोज सविधान पर आक्रमन करते हैं 24 गंटा क्योंकि यह इस बात को मानने को त्यार नहीं है कि इस देश में दलितों को पिछणों को आदिवासियों को गरीबों को हक मिलना चाहिए मानने को त्यार नहीं है तो आपसे चिक्षा चीनेंगे स्वास चीनेंगे जो पब्लिक सेक्टर होता था उसको बंद करेंगे मुझे आप बताओ आपके जो बच्चे हैं प्राइविट स्कूल में पैसा दे सकते हैं क्या नहीं दे सकते न तो अगर सरकारी स्कूल सब बंद कर दिये जाएं तो आपके बच्चों को क्या होगा पढ़नी पाएंगे अनपढ़ रहेंगे पाइदा किसका बीजेपी का तो तो वो शिक्षा के सिस्टेम पर आक्रमन करते हैं अच्चा जो प्राइविट हस्पताल होता है किसे को दिल का दोरा पढ़ता है कैंसर हो जाता है सबको होता है आपके लोग उसमें जा सकते क्या नहीं जा सकते तो अगर सरकारी हस्पताल सब बंद कर दिये और पूरा का पूरा प्राइविट कर दिया तो नुकसान किसका गरीबों का, आदिवासियों का, दलितों का, पिछणों का जहां भी यह राज करते हैं आप देख लीजिए शिक्षा के सिस्टम को प्राइविट हाथों में दे देते हैं हस्पतालों को प्राइविटाइज कर देते हैं अच्छा तीसरा रास्ता भी जिसको हम पब्लिक सैक्टर कहते हैं पब्लिक सैक्टर में आपके लोग जा सकते हैं सारी की सारी पब्लिक सैक्टर की कंपणियां, यह प्राइविट wanna do kunngas कर रहे हैं तो रोजगार का रास्ता बंथ, शिक्षा का रास्ता बंथ, बिमार हुए तो हस्पताल बंथ, और पिर आपसे कहते हैं बहिया देखो, हिंदुस्तान की बात मत करो, आप लोग बनवासी हो, बात करनी है तो जंगल की करो, जंगल में हग किस ने दिया, कॉंग्रेस पार्टी ने दिया, फॉरस्ट राइट और पैसा कौन लाए, कॉंग्रेस पार्टी लाए, और बीजेपी क्या कर रही है, आपको कहते हैं आप वनवासी हो, और फिर जो आपका हग बनता है वो भी चिन लेती है, ये सिर्फ आप पर आक्रमन नहीं है, देश पर है, मगर ये जो बिर्सम, ये भाईया थोड़ा जंडा, थोड़ा जंडा हिलाव दरा, मुझे ये दिखे, ये ये जो बिर्सम, उन्डा जी हैं, इन पर ये आक्रमन करने इनका अपमान हो रहा है, तो सबसे जरूरी बात समविधान की रक्षा, आदिवासियों को शिक्षा, उनके हक, उनकी जमीन, इससे बिना आपका काम नहीं होने वाला है, और ये लड़ाई सिर्फ कॉंग्रेस पार्टी लड़ती है, और मैं ये भी कह देता हूँ, स्टेट से कह देता हूँ, कॉंग्रेस पार्टी लड़ती है, मगर और मजबूती से लड़नी चाहिए, ये मैं आपसे कहना चाह रहा था, आकरी बाद देखिए, विर्षा मुंडा जी, भगवान विर्षा मुंडा जी, 24 साल की आयू, पर शहीद हो गए, अंग्रेजों ने, उन्हें जमीन देनी की कोशिश की, धन देनी की कोशिश की, उनको खरीदने की कोशिश की, भगवान विर्षा मुंडा जी ने कहां नहीं, मुझे तुम्हारा धन नहीं चाहिए, मुझे जमीन नहीं चाहिए, मुझे खरीदा नहीं जा सकता, मुझे अपने लोगों को हक दिलवाना है, मतलब, अंग्रेज उस टाइम के सुपर पावर थे, दुन्या में सबसे बड़ी शक्ती थी, और 24 साल के बिर्षा मुंडा जी ने उनका मुकाबला किया, और एक इंच पीछे नहीं हटे, और उनकी हत्या कर दी, उनको शहीद कर दिया गया, यह आपके चिन है, यह आपको रास्ता दिखाते हैं, अब देखिए, BJP के चिन को देखिए, RSS के चिन को देखिए, सवरकर जी, दो-तीन साल उनको एंडमन में बंद कर दिया, उन्होंने चिट्ठी लिखनी शुरू कर दी, हमें माफ कर दो, जो भी हम से चाते हो ले लो, बस मुझे जेल से निकाल दो, सवरकर जी में, और भगवान, बिर्सा मुंडा जी में फरक देखिए, 24 साल में ये शहीद हो गए, आदिवासियों के लिए, सिर्फ आदिवासियों के लिए, हिंदुस्तान के लिए, अंग्रेजों के खिलाफ खड़े हो गए, और दूसरी तरफ सवरकर जी, जिनको वीर कहते हैं, वीर सवरकर कोई मुझे बता रहा था कि उन्होंने अपने बारे में एक किताब लिए, लोगों को बताया नहीं कि उन्होंने लिए, एक किताब लिए, दूसरे नाम से लिए, कि सवरकर कितने वीर हैं, और अंग्रेजों से पेंशन लेते थे अंग्रेजों से पेंशन लेते थे, अंग्रेजों के लिए काम करते थे, कांग्रेस के खिलाफ अंग्रेज़ों के साथ काम करते थे और दो-तीन साल पांच साल में जेल के बाद सच्चे सभरकरजी पूरे देश को दिखे जठीन लिखी और अंग्रेजों ने कहा आ जाओ हिंदुस्तान के खिलाफ हमारे साथ काम करो सबरकर जी ने हाज जोड़े का हां जी मैं हाजर हूँ जो भी आप मुझसे चाहते हो मैं करूंगा यह है आपके भगवान में आपके नेता और उनके नेता में फरक और मैं हर आदिवासी युवासे कहना चाहता हूँ यह देखिए यह आपको रास्ता दिखाते हैं इनका रास्ता आपको कभी नहीं छोड़ना है और दूसरी बात आप वनवासी नहीं हो आप आदिवासी हो और आप ओरिजिनल मालिक हो इस देश के बहुत बहुत धन्यवाद जेहिन बहुत बहुत धन्यवाद राउल जी अधरनिया आपने दोजार आठ में जो किसान था आत्मत है किया था उनके विद्वा पत्नी को आपने काफी मदद की थी उसकी एक इच्चा है कि राउल जी ने पोसर कलावती परसुदाच बादूर कर जी यहाँ विद्वा है जिनको आपने मदद कीती वो आपका सुक्रियादा करना चाहती है कलावती परसुदाच बादूर कर जाँचे पतीचा निदन जालो हता अनि त्या मदे राउल जी नी लोक समय मदे प्रश्न उपस्तित करो हां मुद्दा लाउन धरला होता यांचा सत्कार तसेच शंकरलाल बोडाग जी राजस्थान वरून आलेले आहेत ते आधरनिये राउल जी ना पगडी गालून त्यांचा स्वागत करतील त्यास प्रकारे कुसुमताई अलाम है आमचा गर्चुली तिल आधिवाशिक कवीते जांचा पुष्पकुच्च देऊन स्वागत करतील कि का अधिशाय इतियति अधियासिक अश्याप्रकाच चन आधिवाशिन जा इतियास अमदें सुवर wrapper совनी लील साईल अश्या प्रकाच चन जिता राऊल जी नी सता मानला की आमी आदि वसंशायों आमी वन वसिनाओत हाफ फार मोटा चप्रा का है या आरेसेस अनि बीजेपी वालन साथी